हुई थी, सिद्धू मूसेवाला की हत्या हुई थी, तब एनआईए ने जांच की थी और उसमें एक बात सामने आई थी कि राजपूत करनी सेना, राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi को मारने की योजना बनाए हुए हैं, जो कि जेल के अंदर थे, यानी इनपुट मिल चुका था। पंजाब गवर्नमेंट से राजस्थान गवर्नमेंट को सूचना दी गई, राजस्थान के लॉ एंड ऑर्डर से सूचना गई, एंटी जो टेररिस्ट स्क्वाड होती है उससे सूचना गई, उनके लेटर हैं मेरे पास हैं। केंद्रीय गृह मंत्री, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री ने उन लेटरों को हमें भेजा है अभी, जो कि यहां सरकार के अंदर भेजे हुए थे।
तो मतलब मतलब
राजस्थान का गृह मंत्री एडीजी लॉ एंड ऑर्डर के इनपुट का अवॉइड कर, उनके हथियार जमा कर दिए गए, उसको बिल्कुल निहत्था कर दिया गया, उसको घेर कर बांध कर मारा गया। और ये कोई बड़ा षड्यंत्र है, और इतना बड़ा षड्यंत्र एक ट्विटर हैंडल से ये कहा जाता है कि हमने उसको मार दिया, जो कि उसी गैंग का कोई किसी टेररिस्ट गैंग का था।
कोई भी बना सकता है उसको तो।
ये ऐसा संक्रमण काल है कि एक सरकार जा रही है और दूसरी सरकार आ रही है।
नहीं, आप ये बताइए, एक
एज ऑन टुडे गृह मंत्री कौन है, सरकार किसकी है इस समय तक?
गहलोत की है,
जो ऑफिशिएटिंग गवर्नमेंट है उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। देखिए, उसके बाद मुझे पौने दो, दो बजे सुखदेव जी को टारगेट किया गया, जानबूझ के टारगेट किया गया।
मतलब आप ये कह रहे हैं क्योंकि
आनंद पाल जी का तो फेक इनकाउंटर हुआ था, उस, उसके अंदर इन्होंने पूरी भूमिका निभाई। सामाजिक मुद्दों पर हमेशा वो जाति और उससे भी उठकर काम करते थे। ऐसे व्यक्ति को जानबूझ जघन्य हत्याकांड है, और साथ ही साथ ये सबके ऊपर चैलेंज। कहां यह हत्या जयपुर में हुई है, श्यामनगर में हुई है, जो सबसे सुरक्षित एरिया माना जाता है, पॉश एरिया माना जाता है, वीआईपी एरिया माना जाता है।
पहुंच एरिया है,
बगल में घनश्याम तिवारी का बंगला है, कभी शिवचरण माथुर का हुआ करता था। उस श्यामनगर के अंदर इस तरह से मार देना इस बात को साबित करता है कि राजस्थान में प्रशासन नाम की कोई चीज नहीं।
कारण बताइए, कारण, कारण सब जानना चाहते नहीं, कारण
कारण तो साफ है, कारण तो साफ। समय सरकारों के लिए भी चैलेंज बन चुके थे, क्योंकि सरकार की किसी भी गलत नीति का वो विरोध करते थे।
ये तो सरकार गई थी, मगर
बाकी ये सरकार तो गई, सरकार के घोटाले थोड़ी गए होंगे, सरकार की चीजें थोड़ी गई होंगी।
मतलब कुछ सामान था उनके पास में ऐसा।
नहीं, मैं ये तो नहीं कहता, ये तो न्यायिक जांच की हमारी मांग है। न्यायिक जांच में बिल्कुल साफ-साफ होगा। इस हत्याकांड की एनआईए जांच की मांग है हमारी, क्योंकि इसमें एंटी टेररिस्ट, अ, जो गैंग है उसका रोल है। और जो ये इनकी सुरक्षा को सुरक्षा दी क्यों नहीं गई, इसकी वर्तमान हाई कोर्ट का सीटिंग जज के द्वारा, सीटिंग जज के द्वारा जांच कराई जाए। आप ये खाली सुखदेव जी की बात नहीं है, हमारे समाज के एक एक लीडर को टारगेट बनाया जाता है।
देखिए नहीं नरूका जी,
एक पत्रकार वो, अम, वकील थे, ए, क्या नाम, गोवर्धन सिंह जी, क्या आरोप है उस पे, उसको पटक दिया उसका सात सात नौ नौ महीने, वो अंदर उनको भी मारा जा सकता था।
गोवर्धन जी,
और क्या पता क्या इनकी रणनीति थी। इसी प्रकार से ये है।
मगर नरूका जी जब तक वजह सामने नहीं आएगी कि सुखदेव जी, सुखदेव जी क्यों, क्यों, क्यों परेशान कर रहे थे उनको,
देखिए, वजह निकालना मेरा काम नहीं है, ये काम न्यायिक जांच से ही पता चलेगा। हमें तो हतप्रभु ये दिया गया क्योंकि उनको सुरक्षा को खतरा था।
ये बात और बताइए।
उन्होंने मेरे को बताया था कि मैं हुकुम जाना चाहता हूं, लेकिन मैं जाऊं कैसे, सुरक्षा सरकार मुझे नहीं दे रही है।
और यहाँ प्राइवेट सिक्योरिटी नहीं, घूम नहीं सके वो, किसी भी क्षेत्र में नहीं सके।
प्रेशर था प्रेशर था मतलब।
शायद राजेंद्र गुढ़ा चुनाव भी इसलिए हारे, नहीं वो मदद करते वहां। और जहां तक बात है सरकार की अंदरूनी क्या क्या चीजें उसके मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ये महान षड्यंत्र है और यदि इसकी निष्पक्ष जांच नहीं हुई, आज दस हजार हैं, कल दस लाख लोग राजस्थान के इकट्ठे होंगे। राजस्थान बंद है कल, जयपुर बंद है, और यदि ये गूंगी बहरी सरकार नहीं चेती, अभी भी शर्म नहीं कर रही, चुनाव भी हार गए, सब कुछ गए, किसी भी ने इस्तीफा तक नहीं दिया इस काम के अंदर। अभी भी गवर्नर यदि सरकार चलाते हैं, गवर्नर साहब की जिम्मेदारी है कि इन्हें निवर्तमान को बर्खास्त करें, पहले बर्खास्त करें और बाद में इन चीजों की बात करें। कौन गृह सचिव था? ये, ये, ये जो गृह मंत्री है, हम अनुशासन के हिसाब से बिल्कुल शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे हैं।
चल रहा साहब।
ये प्रशासन के ऊपर है कि वो हमसे शांतिपूर्ण तरीके से निपटना चाहती है, वरना हाथ जोड़ने वाले हाथ उठना भी जानते हैं। ये इसमें कोई गुरेज नहीं,
धमकी है धमकी।
धमकी नहीं साहब, धमकी नहीं साहब, धमकी नहीं है, धमकी नहीं है, चेतावनी है, चेतावनी।
धमकी नहीं है, ये ये चेतावनी है। धमकी कायर देते हैं, ये चेतावनी है। ये जो पूरे देश में आवाज थी उसको खामोश वैसे नहीं कर सके सीबीआई जांच से। आपको पता है कल ही चार तारीख को, चार दिसंबर को सीबीआई की चौबीस लोग जो शीर्ष, जितनी आदमी को जानकारी नहीं उसमें ऐसे कहना मेरी जो सीमा है उससे बाहर है। इस तरह के अपराध मैं तो बता रहा हूं ना, गोवर्धन सिंह में क्या आरोप सिद्ध हुआ आज तक, जिसका लाइफ खराब कर दी उन्होंने, सस्पेंड कर दिए उनके लाइसेंस। वही गोवर्धन सिंह का भाई आ, आ, ये sukhdev singh gogamedi है, इसी का भाई वीरेंद्र नांगली था, इसी का भाई आनंदपाल था। ये सबको एक एक करके मारने, राजेंद्र सिंह नरूका को भी जान का खतरा है, ऐसा नहीं है कि उसे नहीं है, उसे भी कभी भी कुटकाया जा सकता है। अपील की है कि कल के बंद में वो पूरी तरह से हमारा साथ निभाएं। हम छत्तीस कौम के लिए साथ रहते हैं हमेशा। आज हमारे घर में लाश यहाँ रखी हुई है, हम सब शोक में हैं। रावणा समाज हमारे साथ आ गया, ब्राह्मण समाज हमारे साथ है, गुर्जर समाज के लोग हमारे साथ आ रहे हैं, गुर्जर समिति के अतर सिंह जी गुर्जर साहब आ रहे हैं, सरदार जी यहाँ आए हुए थे, सर्व समाज हमारे साथ है। और आज के इस रात में यदि कोई फैसला नहीं हुआ तो कल जयपुर की जनता से मेरा निवेदन है कि वो घर ही रहे, बाहर नहीं आए, क्योंकि बहुत होने के बाद भी बच्चे आक्रोशित हैं, युवा हैं, कोई ऐसी बात वारदात ना करने का खूब इंस्ट्रक्शन है, लेकिन आप भी जानते हैं भीड़ का कोई शकल और कोई अनुशासन नहीं रह पाता है।
ठीक है सर।
ये चीज है, इसलिए आप इसमें सहयोग करें, इन चीजों को हर एक उस राजस्थान के नागरिक तक पहुंचाएं कि आखिर वो बारूद के ढेर पे बैठे हुए हैं।